भेड़िया आएगा, भेड़िया आएगा, भेड़िया आएगा और भेड़िया आ गया। पेपरलीक के मसले को लेकर कहा जा रहा था ईडी आएगी, ईडी आएगी और ईडी आ गई। अब आरपीएससी के चेयरमैन संजय श्रोत्रिय साहब और सचिव और दूसरे सदस्य, ऐसा कहा जा रहा है ईडी बुला रही है पूछताछ के लिए, मगर जा नहीं रहे हैं। पता नहीं सच्चाई क्या है, मगर क्या वाकई ईडी बुला रही है और जा नहीं रहे हैं? और ईडी ने मामला दर्ज कर लिया है क्योंकि ये मनी लॉन्ड्रिंग का मामला बनता है। जब जमीन के अंदर से, जमीन के अंदर से कुदाल से खोद खोद कर पैसा निकाला जाए तो फिर ये मनी लॉन्ड्रिंग का मामला तो बनता ही है, मगर मनी लॉन्ड्रिंग से इसका कोई लेना देना नहीं है। कहा जा रहा है कि राजस्थान के दो मंत्री और तीन विधायक जेल भी जा सकते हैं, क्योंकि आरपीएससी की पेपरलीक परीक्षा की जांच होगी तो उसमें रीट मसला भी खुलने वाला है और रीट मामला तो इससे भी ज्यादा खतरनाक था। कहा जा रहा है उसमें नेता भी शामिल हो सकते थे, इसीलिए उस जांच को रोका गया और सीबीआई जांच को रोकने के लिए सरकार हाईकोर्ट तक गई थी। मगर ईडी का रास्ता साफ था, इसलिए ईडी ने कदम रख दिया। यह संयोग है या फिर कुछ और है, या फिर sachin pilot की दबाव की राजनीति है कि जिस दिन आरपीएससी के दफ्तर के बाहर से sachin pilot अपनी पदयात्रा शुरू कर रहे हैं, उसी दिन ईडी कार्रवाई के लिए बुला रही है, पूछताछ के लिए बुला रही है। ईडी ने प्राथमिक रूप से इस मसले की जांच की और इस जांच में यह पाया गया है कि बड़ी संख्या में लेन देन का मसला यह हो सकता है। सेकेंड ग्रेड टीचर भर्ती परीक्षा का पेपरलीक का यह मसला बाबूलाल कटारा तक सीमित नहीं है। अकेले बाबूलाल कटारा पेपर के छह सेट नहीं ले जा सकता है, कोई ना कोई और लोग भी इसमें शामिल हैं। और फिर बीजेपी यह मांग कर ही रही थी कि बाबूलाल कटारा को किसने आरपीएससी का सदस्य बनाया, क्या कोचिंग माफिया वालों ने बनाया, क्या सीएम हाउस भी वो जाया करते थे, क्योंकि डीपी जारोली और सुभाष गर्ग पर भी आरोप लगे थे रीट परीक्षा पेपरलीक मामले में।
तो क्या राजस्थान में अब पेपर लीक मसले पर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा? क्या सारी कड़ियां खंगाली जाएंगी जो आरपीएससी में लंबे समय से यह खेल चल रहा था? क्या पुराने मसले भी निकाले जाएंगे 2018 के आरएएस परीक्षा का और वहां से लेकर अब तक? क्योंकि बाबूलाल कटारा तो एसआई भर्ती परीक्षा के इंटरव्यू में भी शामिल था। जिस तरह से फिर से रीट परीक्षा हुई और जोधपुर में कुछ लोग पकड़े गए, इनाम भी घोषित किया गया, फिर क्या हुआ वो खबर नहीं आई, वो सारी खबरें निकलेंगी क्या? रीट परीक्षा में किसने रामकृपाल मीणा को इंचार्ज बनाया था और चाबी दी थी, यह भी पता चल पाएगा क्या? ट्रक का ड्राइवर कैसे मरा था, इसका खुलासा होना भी बाकी है। तो क्या जिस तरह से राजस्थान में पेपर लीक की घटनाएं बढ़ती जा रही थीं, पाप का घड़ा भर गया है? क्योंकि अभी भी कहा जा रहा है कि जो आरपीएससी के सदस्य रिटायर हो रहे हैं वह भी अलग-अलग कोचिंग से जुड़ रहे हैं, जबकि यह गलत है। आपने परीक्षा की गोपनीयता को देखी है और किसी कोचिंग संस्थान से जुड़कर आप उसे फायदा पहुंचा सकते हैं। कई कोचिंग संस्थानों के नाम आ रहे हैं। सुरेश ढाका कहां है और क्यों नहीं पकड़ा जा रहा है? भूपेंद्र सहारण को एसओजी क्यों नहीं लेकर आई और भूपेंद्र सहारण से राज क्यों नहीं उगलवाए गए? उदयपुर में भूपेंद्र सहारण की जांच हो रही है और यहां पर शेर सिंह मीणा की, और सुरेश ढाका की कोई जांच ही नहीं हो रही है। सुरेश ढाका पकड़ा जाता है, भूपेंद्र सहारण से पूछताछ होती है तो 20 सालों के पेपर लीक का पाप निकलेगा और राजस्थान के बेरोजगार जो खून के आंसू रोए हैं उनका भी इंसाफ होगा, क्योंकि बच्चे कह रहे हैं पढ़कर करें क्या हम, किस तरह से मां बाप पेट काट कर इन्हें शहर में भेजते हैं, एक छोटा सा कमरा लेते हैं, बगल में स्टोव रहता है, वहीं पर जमीन पर दरी बिछी हुई रहती है, खाते हैं, पढ़ते हैं और फिर पता चलता है कि पेपर आउट हो गया। कोई माई बाप ही नहीं है बताने वाला। ये तो भला हो, ये तो भला हो इन छात्रों का जिनके पास कोई पेपर भेज देता है लालच में और पैसा कमाने का, और ये खुलासा कर देते हैं तो फिर ये खुलासा हो जाता है। वरना आप ही बता दीजिए कि क्या आरपीएससी ने और कर्मचारी चयन बोर्ड ने किसी भी पेपर लीक को पकड़ा है? उदयपुर में भी जो ये बस में बैठाकर परीक्षा दिलवाया जा रहा था, पुलिस ने नहीं पकड़ा है। एक छात्र के पास ऑफर गया था, उससे पैसा नहीं जुट पाया, वो पुलिस के पास जाता है, पुलिस जयपुर बताने से पहले कार्रवाई कर देती है, वरना क्या पता कार्रवाई भी नहीं होती। और अब तो हालत यह हो गई कि कोई बता भी दे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। सीएचओ मसले पर आप देख ही रहे हैं, बता बता कर बच्चे थक गए कि सुबह सात बजे ही हमारे मोबाइल पर पेपर था। एसओजी कह रहे हैं कि तिरानवे, तिरानवे प्रश्न पत्र मिल रहे हैं, मगर कोई जुम्बिश ही नहीं है, कोई हलचल ही नहीं है, क्योंकि आत्मा सूख गई है। बेरोजगार लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, भर्तियों का लॉलीपॉप पकड़ाया जा रहा है। तेरह अट्ठारह के नर्सिंग भर्ती परीक्षा में जो पास हुए थे वह भी इंतजार कर रहे हैं, कल नर्सिंग डे है। सीएचए वालों ने कितना आंदोलन किया आपने देखा ही था, अब सीएचओ वाले भी कर रहे हैं पेपर लीक को लेकर। कल कर्मचारी चयन बोर्ड के आगे बड़ी रैली निकाली गई। कल फिर से तृतीय शिक्षक के पद को बढ़ाने के लिए बेरोजगार धरने पर बैठ रहे हैं। ये जो डेढ़ लाख सवा लाख भर्तियों की बात कर रही है गहलोत सरकार, ये वसुंधरा राजे ने चुनाव जीतने के लिए आखिरी में निकाला था और वो आकर अब जाके पूरी हुई है। कांग्रेस सरकार की भर्तियां तो अभी पूरी ही नहीं हुई है और चार पांच महीने का वक्त है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को लगता है कि आठ महीने का वक्त है, शायद गणना में कोई गलती कर रहे हैं, मगर बेरोजगार कहां जाएंगे। और वसुंधरा राजे आखिरी में लाखों भर्तियां निकालने के बाद भी जीत नहीं पाई, तो सरकार को समझना चाहिए कि आप साढ़े चार साल खून के आंसू रुलाकर छह महीने में भर्तियां निकालकर आप चुनाव नहीं जीत पाओगे। राजस्थान में सत्तर फीसदी युवा इस बार वोट डालने जा रहे हैं और ये सरकार बना भी सकते हैं, सरकार बिगाड़ भी सकते हैं। अब तक कभी भी ये वोट बैंक के रूप में नहीं रहे हैं, मगर जहां भी rajasthan Tak सर्वे करा रहा है, छात्रों में गुस्सा है, गुस्सा है पेपर लीक के मसले को लेकर। अब एक उम्मीद जगी है जब ईडी ने केस दर्ज किया है। ईडी कितनी जल्दी कार्रवाई करती है ये उसके साख के ऊपर भी निर्भर करता है। लोग अगर कार्रवाई नहीं हुई तो वहां से भी नाउम्मीद होंगे। इसीलिए मुझे लग रहा है कि डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा, डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा जब sachin pilot के पदयात्रा का समर्थन कर रहे हैं तो इसी मसले पर समर्थन कर रहे हैं कि पेपर लीक के मसले पर कोई तो बोल रहा है और कह रहे हैं मैं साथ हूं, ईडी जांच कर रही है तो उसमें बड़ा हाथ डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा का है, क्योंकि जयपुर से दिल्ली तक सड़क के अलावा उन्होंने दफ्तरों के चक्कर भी खूब काटे हैं। इंतजार रहेगा इंसाफ का कि क्या वाकई राजस्थान में और सारे अधिकारी भी जेल जाएंगे, नेता और विधायक भी जेल जाएंगे जिस तरह से दूसरे राज्यों में गए हैं, या फिर ईडी की जांच को राजनीति का हथकंडा बताकर इसे खारिज करने की कोशिश की जाएगी। हमारी नजर रहेगी ईडी जांच पर और हम भी इंतजार करेंगे कि आरपीएससी के सदस्य पूछताछ में हिस्सा लेने जाते हैं या नहीं जाते हैं। बाबूलाल कटारा जितने पैसा दिखा रहा है, क्या उतने ही पैसे का खेल है या खेल बड़ा है? सुरेश ढाका कहां है और किसके सह पर है, इस खुलासे का भी हमें इंतजार रहेगा। आप देखते रहिए rajasthan Tak. नमस्कार, जयपुर से शरद कुमार।